Bihar civil court के लिए हम लोगों ने एक शानदार बैच की शुरुआत की है, जिसमें खास तौर पर डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश और ऑब्जेक्टिव इंग्लिश, ये दोनों को बहुत ही शानदार तरीके से डील किया जाएगा किताबों के साथ, अच्छे बोर्ड पीडीएफ के साथ और कई तरह के अन्य टूल्स के साथ। साथ ही साथ इसमें बाकी के सब्जेक्ट्स भी इंक्लूड किए जा रहे हैं, जैसे कंप्यूटर, रीजनिंग, मैथ, जीएस, ये सारे सब्जेक्ट्स इसमें इंक्लूड किए जा रहे हैं हिंदी के साथ साथ। तो अगर आप ये कोर्सेज, कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में इस ऐप का लिंक दिया हुआ है, आप उस ऐप को डाउनलोड करके वहां से आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं। कल से इसकी लाइव क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी ऐप के अंदर।
सर सबसे पहले हम लोग क्लर्क का सिलेबस जान लेते हैं कि सर अब बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Exam Pattern जब चेंज हुआ है, लेवल ऑफ क्वेश्चन जब हमारा चेंज हुआ है, तो उसको जानना तो बनता है भाई कि किस लेवल का क्वेश्चन हमसे पूछा जाएगा। भैया आसान नहीं पूछा जाएगा। अगर आप सोच रहे हैं कि जाएंगे जय माता दी वन जय माता दी टू करके तुक्का लगा के चले आएंगे, तो तुक्का वाला बात भूल जाओ, तुक्का वाला बात सक्सेस नहीं होने वाला है आपके एग्जामिनेशन में, है ना। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये आता है कि सर ये जो सिलेबस आपसे क्लर्क का जो सिलेबस है, देखो मैंने पोस्ट लिखा है, क्लर्क यहाँ पे लिखा है, और सब्जेक्ट क्या क्या रहने वाला है आपका, ये इंग्लिश लैंग्वेज और ग्रामर आपका रहेगा जो आपका 20 नंबर का रहने वाला है। हिंदी लैंग्वेज और ग्रामर जो रहेगा वो आपका 20 नंबर का रहने वाला है। टॉपिक वाइज भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि सर कौन से सब्जेक्ट में क्या-क्या टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट है और क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा, और पीटी और मेंस का सिलेबस क्या डिफरेंस जा सकता है, है ना। अब यहाँ देखोगे सर जनरल नॉलेज और करंट अफेयर जो है आपसे वो 15 मार्क्स का पूछा जाएगा, मैथ्स आपसे पूछा जाएगा 10 नंबर का, और रीजनिंग आपसे पूछा जाएगा 10 नंबर का, कंप्यूटर साइंस आपसे 15 नंबर का, और टोटल जो नंबर है हमारे पास वो 90 नंबर का एग्जाम हमसे लिया जाएगा क्लर्क वाले में, है ना। बातें समझ में आ रही हैं। अब ये इंग्लिश लैंग्वेज एंड ग्रामर हो गया, English Hindi language and grammar हो गया, general knowledge and current affair, maths, reasoning और कंप्यूटर साइंस। भाई साहब अगर आपने क्वेश्चंस का लेवल नहीं देखा है तो जाकर देख लो, प्लेलिस्ट में पड़ा है रीजनिंग का, इंग्लिश का और मैथ्स का क्या लेवल रह चुका है आपके एग्जामिनेशन में। उन्हीं लोगों का सिलेक्शन होगा ना जो लोग अच्छे से तैयारी करके जा रहे हैं, जो लोग टॉपिक वाइज पढ़ के जा रहे हैं, जो लोग टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस देख के जा रहे हैं, उन्हीं लोगों का सिलेक्शन होने वाला है। बाकी माथा पीट के रह जाओगे, सिलेक्शन नहीं होगा। और पढ़ना तो पड़ेगा, पढ़ना तो पड़ेगा भाई, ठीक है। चलिए दूसरा, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सर ये क्लर्क का सिलेबस हो गया है। दूसरा सबसे पहले हम लोग बात करेंगे रीजनिंग के बारे में। इसका पीडीएफ अगर आप लोगों को चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप पे भी हम आपको ये सारा का सारा इंफॉर्मेशन और पीडीएफ के तौर पे सेंड कर दिया करेंगे, है ना। देखो टेस्ट ऑफ रीजनिंग वर्बल और एनालिटिकल टाइप आपसे पूछेगा। सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन इस बार 5 नंबर का पूछा गया था भैया, ब्लड रिलेशन नहीं पूछा गया था, लेकिन ब्लड रिलेशन है आपका। Sitting arrangement, blood relation, circular sitting arrangement, मतलब दो दो तरीके के सिटिंग अरेंजमेंट आपसे पूछे जाएंगे।
खैर, इस बार जो क्वेश्चन पूछा गया था वो आपके एसएससी वाले में भी क्वेश्चन ऐसा आज तक नहीं पूछा गया है, डिग्री वाला सवाल था, ठीक है। दूसरा एनालॉगी टेस्ट आपसे पूछा गया था इस बार भी, रैंकिंग, सिलोलिज्म और वेन डायग्राम, बस यही आपको चैप्टर पढ़ना और ये सारा का सारा चैप्टर मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। क्या भाई मैं आपको पढ़ाऊंगा ये सारा का सारा chapter, sitting arrangement, blood relation, circular sitting arrangement, analogy test, ranking, syllogism और वेन डायग्राम, बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ेंगे, है ना। चलिए दूसरा कि अगर हम बात करें मैथ्स के बारे में तो मैथ्स का यहाँ बॉडमास आपसे पूछा जाएगा, सिंपल कैलकुलेशन आपसे पूछा जाएगा, टाइम एंड डिस्टेंस आपसे पूछा जाएगा, टाइम एंड वर्क आपसे पूछा जाएगा, calculation of simple and compound interest भी आपका चैप्टर एक टॉपिक दिया है, और रेशियो एंड प्रोपोर्शन भी आपसे पूछा जाएगा। ज्यादा चैप्टर नहीं है, लेकिन उस चैप्टर में टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस और क्वेश्चंस का लेवल जो है वो आपका डिफिकल्ट लेवल तो नहीं, लेकिन मॉडरेट लेवल कल के करके रखा है ना, इस बात का ख्याल रखिएगा। चलिए सिलेबस में व्हाट्सएप ग्रुप पे और टेलीग्राम पे सेंड करूंगा। दूसरा इंग्लिश लैंग्वेज और ग्रामर के बारे में बात कर लें तो लेटर राइटिंग, एसे, प्रेसी और आपका कंप्रीहेंशन और वोकैब आपसे पूछा जाएगा। आपका क्या है क्लर्क वाले में है, लेकिन रीडर वाला का जो पीटी का एग्जाम हुआ था आपका, उसके एग्जाम का इंग्लिश और हिंदी का लेवल आप लोगों ने देखा है। अब देखो वहां पे आपका जो 20 नंबर का एग्जाम हुआ था, क्या हुआ था भाई, आपका जो 20 आपका जो 20 क्वेश्चंस था वो बढ़ाकर आपसे 25 क्वेश्चंस भी करा जा सकता है इंग्लिश में भी, और 25 क्वेश्चंस आपका हिंदी में भी करेगा। इस बात का ख्याल रखना, क्योंकि लेवल वास्ट किया है, पीटी वाले में भी लेवल को उठाया है, और पीटी और मेंस का लेवल तो बराबर रख ही नहीं सकता है, तो मेंस के लेवल में थोड़ा कुछ ना कुछ तो बदलाव आपका करने वाला है, ठीक है। तो ये इंग्लिश में, जिसमें आपको एसे और प्रेसी और लेटर राइटिंग सही सही लिखा होना चाहिए आपके कॉपी में, या आपको लिखना आना चाहिए, है ना। चलिए
Bihar Civil Court के लिए हम लोगों ने एक शानदार बैच की शुरुआत की है, जिसमें खास तौर पर डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश और ऑब्जेक्टिव इंग्लिश ये दोनों को बहुत ही शानदार तरीके से डील किया जाएगा किताबों के साथ, अच्छे बोर्ड पीडीएफ के साथ और कई तरह के अन्य टूल्स के साथ। साथ ही साथ इसमें बाकी के सब्जेक्ट्स भी इंक्लूड किए जा रहे हैं, जैसे कंप्यूटर, रीजनिंग, मैथ, जीएस, ये सारे सब्जेक्ट्स इसमें इंक्लूड किए जा रहे हैं हिंदी के साथ साथ। तो अगर आप ये कोर्सेज, कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में इस ऐप का लिंक दिया हुआ है, आप उस ऐप को डाउनलोड करके वहां से आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं। कल से इसकी लाइव क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी ऐप के अंदर।
दूसरा, अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पे हिंदी लैंग्वेज और ग्रामर के बारे में, तो ये आपका कंसिस्टिंग लिखा है, कंसिस्टिंग ऑफ लेटर राइटिंग लिखा है, एसे लिखा है, प्रेसी लिखा है, कॉम्प्रिहेंशन है, वोकैब लिखा है। हिंदी का भी सिलेबस लगभग बराबर है, वही जो आपसे इंग्लिश में पूछा गया है उसी को हिंदी में भी पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये पीटी और मेंस का सिलेबस जो है वो आपका क्लर्क और रीडर वाले का दोनों का बराबर होने वाला है। लेवल तो रहेगा, लेवल दोनों का अलग अलग होने वाला है, ठीक है, लेकिन जो टॉपिक दिया गया ना वही टॉपिक से क्वेश्चन आपका होने वाला है।
अब आ जाइए इसके बारे में, general knowledge and current affair के बारे में। इसमें आपका हिस्ट्री पूछा जाएगा, सिविक्स पूछा जाएगा, ज्योग्राफी है, जनरल साइंस है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, लीगल टर्मिनोलॉजी है, ये सारा का सारा टॉपिक है। अब मन में एक सवाल आएगा कि सर आप एक बात बता दो, ये सारा का सारा टॉपिक आखिर हमको मिलेगा कहाँ, ये टॉपिक चलेगा कहाँ? भाई साहब यही क्लास टाइम मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, ठीक है। आ जाइए अब कंप्यूटर साइंस में आपसे क्या क्या पूछने वाला है। हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर पूछेगा, fundamental of computer and technology के बारे में पूछेगा, कंप्यूटर एब्रीविएशन पूछेगा, basic of hardware and software पूछेगा, कीबोर्ड शॉर्टकट पूछेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम एंड बेसिक पूछेगा, बेसिक फंक्शन आपसे पूछेगा एमएस ऑफिस का, इंटरनेट टर्म्स पूछेगा and service, networking and communication आपसे पूछेगा, सिक्योरिटी टूल एंड वायरसेस आपसे पूछेगा, वायरस के बारे में आपसे पूछेगा। तो ये सारा का सारा टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं सारा का सारा पीडीएफ जो है टॉपिक वाइज करके भी डालूंगा, टेंशन मत लेना भैया। शुरू से अभी तक खड़े हैं तो अंत तक खड़े रहेंगे आप लोगों के साथ, इस बात की गारंटी है ना। चलिए आगे चलते हैं। आगे जो हमारा प्यून का सिलेबस होने वाला है, प्यून में भैया सिंगल एग्जाम है, ध्यान से सुन लो, जिसमें हिंदी आपका 35 नंबर का, इंग्लिश आपका 15 नंबर का, मैथ्स आपका 35 नंबर का और टोटल आपका 85 नंबर का प्यून आपसे पूछा जाएगा और 15 नंबर का इंटरव्यू वगैरह उसमें रखा गया है। मैं बात प्यून के कर रहा हूं, ठीक है। अब जो मैंने सिलेबस यहां पे बताया है, जो मैंने सिलेबस यहाँ पे बताया है, जो भी आपका टॉपिक है, ये सारा का सारा टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है कोर्ट रीडर वाले के लिए, क्योंकि कोर्ट रीडर का मेंस होने वाला है, क्लर्क का पीटी नहीं हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कि ये जो टॉपिक इंपॉर्टेंट है रीडर वाले में, वो इंग्लिश लैंग्वेज एंड ग्रामर का टॉपिक, ये टॉपिक पूछा जाएगा, लिख के रख लो। दूसरा आपका हिंदी का भी टॉपिक भैया पूछा जाएगा, हिंदी लैंग्वेज एंड ग्रामर का, consisting of letter writing, essay, précis comprehension and vocab आपसे पूछा जाएगा। हिंदी इंग्लिश बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है डिस्क्रिप्टिव के लिए। बाकी 50 नंबर तो यही आपका रहेगा और साथ में जो 40 नंबर बचा है रीडर के लिए उसका तैयारी भी आपको करना पड़ेगा, जो जीएस सेक्शन से रहेगा, रीजनिंग से रहेगा, कंप्यूटर साइंस से रहेगा, फिर आपका जनरल साइंस से रहेगा, वो सारा का सारा सेक्शन आपको तैयार करना पड़ेगा। सारी की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है, टेंशन मत लेना। आप बस कमेंट करना कि सर क्लास कब से स्टार्ट कर रहे हो, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। कुछ क्लासेज आपका स्टार्ट है, आगे चलिए, आगे आ जाइए। आगे अब हम लोग बात कर लेते हैं date of clerk exam, date of clerk and peon exam के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो भाई मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जब तक रीडर का मेंस, भाई ध्यान से सुनना, मैंने क्या कहा कि सर जब तक रीडर, रीडर का जो एग्जाम होगा आपका, जब तक रीडर का मेंस का डेट नहीं आ जाएगा, मेंस का डेट नहीं आ जाएगा, तब तक क्लर्क और प्यून कभी भी civilcourt नहीं लेगा, क्योंकि civilcourt के पास इतना मैन पावर नहीं है कि वो एक बार में सारे सेंटर को अरेंज करा दे, सब कुछ अरेंज करा दे, है ना। तो ये थोड़ा सा टाइम लग सकता है। अब मेंस के हो सकता है कि एक मंथ बाद इसका डेट रखे, क्योंकि भैया एक मंथ का एक महीने का तो समय देगा, एक महीने का तो समय देगा, एक से डेढ़ महीने का समय देने वाला है कि जब भी आपका क्लर्क और प्यून का एग्जाम होगा तो एक से डेढ़ महीने पहले आपको इन्फॉर्म करेगा। अब आप उस एक से डेढ़ महीने में तैयारी नहीं कर पाओगे, ये बात लिख के रख लो और एकदम दृढ़ संकल्प कर लो भैया कि मैं जो बात कह रहा हूं ये ब्रह्मा का लकीर नहीं, कुणाल गुरु का लकीर है ना, ये एकदम कंफर्म कर लो। तो मेंस का जब भी आपका डेट देगा उसके ठीक डेट के बाद आपका एग्जाम लेने के बाद एक से डेढ़ महीना का समय लेगा। अभी जस्ट 17 दिसंबर को एग्जाम हुआ है आपका, किसका? स्टेनो का एग्जाम हुआ है। किसका एग्जाम हुआ है? स्टेनो और रीडर का एग्जाम हुआ है भैया, रीडर का एग्जाम हुआ है। तो ये जब एग्जाम हुआ है तो 17 के बाद हो सकता है कि 15-20 दिन के बाद इसका मेंस लेगा, उसका भी तैयारी करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा, और उसके ठीक एक महीने बाद क्लर्क और प्यून का आपका एग्जाम लेने वाला है।